Assalam u alaikum viewers, welcome to my channel tasty food by Areeb. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सी chicken reshmi kabab karahi, जो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। आसान सी recipe में बनाएंगे हम इसको, बहुत काफ़ी ज़्यादा delicious सी कढ़ाई बनाएंगे हम इसको। सिंपल सी कढ़ाई है, बहुत मसालेदार सी recipe होगी इसकी। आप इसको डिनर में बनाकर सर्व कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, काफ़ी ज़्यादा delicious बनेगी ये। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। इससे आपको मेरी वीडियोस जब भी मैं अपलोड करूँगा देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए अब कढ़ाई बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक चॉपर के अंदर मैं डाल दूंगा आधा किलो बोनलेस चिकन, जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था ताकि इसको मिक्स करने में आसानी हो, चॉपर में चलाने में आसानी हो। ये डालने के बाद अब मैं इसके अंदर सारे मसाले डालूँगा अपने। सबसे पहले इसके अंदर जाएगा एक टेबल स्पून आलमंड का पाउडर, बादाम का पाउडर जाएगा इसके अंदर। एक टीस्पून गरम मसाला डालूंगा मैं इसके अंदर। अपने टेस्ट के मुताबिक सारे मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालूंगा मैं इसके अंदर। इसके साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगा एक टेबल स्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर के साथ इसके अंदर जाएगा यहाँ पे एक टेबल स्पून भर के ज़ीरा पाउडर। यहाँ पे इसके अंदर जाएगी एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने छोटा छोटा चॉप कर लिया था ताकि इसको चॉपर में चलाने में आसानी हो जाए। इसके अंदर मैं डाल दूंगा एक चॉप्ड हुई हुई हरी मिर्च, जिसको भी चलाने में आसानी हो जाए, इसको इसलिए भी मैंने चॉप कर लिया था। और साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगा भर के एक table spoon ginger garlic paste. यहाँ पर मैंने दोनों का पेस्ट एक साथ ही बना के रखता हूँ मैं। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मैं इसके अंदर डालूँगा एक टीस्पून सफ़ेद मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा। एक टीस्पून नमक डाल दूँगा मैं इसके अंदर। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके अंदर जाएगी चार टेबल स्पून भर के क्रीम। क्रीम इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा रिच फ्लेवर देगी, मज़ेदार सा फ्लेवर देगी बहुत। साथ ही इसके अंदर जाएगा आधा कप धनिए के पत्ते। धनिए के पत्तों को मैंने तोड़ लिया था, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगा। इसके बाद मैं इसको चॉपर में बिल्कुल अच्छे से चॉप कर लूँगा, बिल्कुल बारीक चॉप कर लूँगा। ये देखिए इस कंसिस्टेंसी तक हमें इसको चॉप करना है। अब हम इसको एक बोल में निकाल लेंगे। बोल में निकालने के बाद मैंने अपने हाथों पर अच्छे से तेल से ग्रीस कर लिया था अपने हाथों को, ताकि हमें कबाब की शेप बनाने में आसानी हो। यहाँ पर मैंने इतना मिक्सचर लिया है, कम से कम यहाँ पर ये मिक्सचर होगा वन फोर्थ कप जितना। इसको मैंने एक स्क्यूअर पे, डंडी जो होती है लकड़ी की, उस पर इस तरीके से शेप दिया कबाबों की तरह। जब कबाब का शेप बन जाएगा तो इसको मैं बाहर निकाल लूँगा। देखें इस तरीके से मैंने यहाँ पर अपने सारे कबाब रेडी कर लिए हैं। अब इनको हम फ्राई करने के लिए लेके चलते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई के अंदर मैं डालूँगा तेल, हस्ब ज़रूरत तेल डालूँगा मैं। यहाँ पर वन फोर्थ कप डाला था मैंने। यहाँ पर मैं कबाब रख दूँगा अपने और इसको दोनों साइड से अच्छे से गोल, गोल्डन ब्राउन होने तक पकाऊंगा। साइड चेंज करते जाएंगे बीच में। मैंने पाँच मिनट के बाद साइड चेंज किया था इनका, दूसरे साइड से वाइट और ब्राउनिश कलर में आ गए थे ये। देखें इस तरीके से हमारे कबाब दोनों तरफ से फ्राई हो गए हैं। साइड में से भी इसको थोड़ा थोड़ा पका लेंगे हम। इसके बाद ये देखें कबाब हमारे रेडी हो गए हैं। इनको मैंने बाहर निकाल लिया। सारे कबाबों को फ्राई करने के बाद इनको मैं ऐसे ही सारे कबाबों को ट्रे में रख दूँगा दोबारा, मतलब पैन में रख दूँगा और कोयले को धुआँ लगाने के बाद गरम कर लूँगा चूल्हे पे, इसके ऊपर तेल तेल डाल दूँगा मैं एक टीस्पून। इसके बाद इसको कवर कर दूँगा मैं और जो भी धुआँ होगा सारे कबाबों के अंदर बिल्कुल अच्छे से चला जाएगा, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे इनको कबाबों के लिए ढक के। कबाब मैंने पैन में से निकाल ली। अब मैं पैन के अंदर दोबारा आधा कप तेल डालूँगा। अब यहाँ पर हम ग्रेवी रेडी कर रहे हैं जो हमारा karahi का मसाला होता है। दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी मैंने, इनको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया था। उनको मैं अच्छे से फ्राई करूँगा, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, इस तरीके से देख लें आप। अब मैं इसके अंदर डालूँगा एक टीस्पून भर के नमक, टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। अब मैं इसके अंदर डालूँगा एक टीस्पून धनिया पाउडर। सारे मसाले आप कम रखिएगा यहाँ पर। आधा टीस्पून गरम मसाला डालूँगा मैं इसके अंदर। इसके बाद इसके अंदर जाएगा भरकर एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। ये डालने के बाद मैं इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करूँगा और सौते करूँगा अदरक लहसुन को और सारे मसालों को तीस से चालीस सेकंड के लिए। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगा दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया था। वो डालने के बाद मैं बिल्कुल अच्छे से मिक्स करूँगा इसको। एक मिनट के लिए मैं ऐसे ही पकाऊँगा, फिर मैं इसके अंदर डाल दूँगा यहाँ पर पानी। पानी इसके अंदर जाएगा एक कप के करीब। एक कप के करीब पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स करूँगा मैं इसको बिल्कुल। और यहाँ पर मैं इसको कवर कर दूँगा कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए, जब तक हमारे टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल ना जाए। ये देखें यहाँ पर मेरे पाँच से छः मिनट के बाद टमाटर इतनी हद तक गल चुके थे, सेवेंटी टू एटी परसेंट। यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करूँगा मैं बिल्कुल। देखें इस तरीके से एक डेढ़ मिनट के लिए और पकाया मैंने अपने मसाले को और भूना। इस तरीके से हो गया हमारा मसाला। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगा जो मैंने कबाब बना के रखे थे, धुआं लगाया था कोयलों का, वो डालने के बाद वो भी बिल्कुल अच्छे से मिक्स करूँगा। इनके अंदर मैं सारे मसाले के अंदर बिल्कुल अच्छे से कोट हो जाने चाहिए हमारे कबाब। कबाब डालने के बाद मैं इसके अंदर दोबारा डालूँगा आधे से एक कप पानी। आप अपने मर्ज़ी के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं पानी को। इसके बाद मैं इसको यहाँ पर कवर कर दूँगा चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए, मसाला बन जाए हमारे इसमें ग्रेवी में। मैं इसके अंदर डाल दूँगा यहाँ पर ये आधा टीस्पून गरम मसाला ऊपर से स्प्रिंकल कर दूँगा। आप ऊपर से हरी मिर्चें भी डाल सकते हैं अगर आप डालना चाहें तो। मिर्चें तेज़ हो जाएंगी इसलिए मैंने नहीं डाली, आपकी मर्ज़ी आप डाल लें। यहाँ पर हमारी कबाब karahi रेडी हो चुकी है, मज़ेदार सी मसालेदार सी। इसको हम यहाँ पर डिश आउट कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी karahi बनी थी। इसको आप नान के साथ सर्व करें या रोटी के साथ। साथ में मैंने इसके सैलेड और रायता रेडी कर लिया था। बहुत मज़े की बनी थी ये karahi. बहुत ही ज़्यादा सिंपल और आसान सी recipe मैंने इसको सिखाया आपको, कितनी ज़्यादा मज़ेदार सी बनी थी। अगर आपको हमारे चैनल पर और भी ऐसी मज़े मज़े की recipes देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी वीडियोस को ऐसे देखते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।